फ्रेंड्स, क्लास 11 में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम लोग मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की जानकारी ले रहे हैं। तो क्लास 11 में अभी हम लोग का set theory चल रहा है। तो set theory से रिलेटेड ऑलरेडी तीन लेक्चर आप लोगों के लिए अपलोड किया जा चुका है। तो आइए आज हम लोग देखते हैं चौथा लेक्चर। इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि यह चैनल वैसे विद्यार्थियों के लिए बहुत ही उपयोगी हैं जो बच्चे क्लास 11 और 12 में एन सी ई आर टी बुक को बनाते हैं और rs aggarwal के maths की बुक बनाते हैं। तो बच्चों चलिए आज हम लोग देखते हैं Lecture-4 में क्या-क्या हमें पढ़ना है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग यह जानें कि ऑर्डर ऑफ जो एलिमेंट होता है उसे हम लोग आ, किस तरह से लिख सकते हैं और कितने तरह से लिख सकते हैं। अगर कोई आपका सेट ए दिया गया है, इसमें तीन एलिमेंट ए बी सी आपका दिया गया है, तो आप इसके ऑर्डर को अगर इस तरह से भी लिखते हैं, इस तरह से भी लिखते हैं, तो इसमें किसी तरह का फ़र्क नहीं पड़ता है। बी सी ए यानी कि ऑर्डर को आप चेंज कर सकते हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पर एक लाइन लिख सकते हैं कि order of elements, elements of set is immaterial, है ना। मतलब कि ऑर्डर ऑफ सेट, ऑर्डर जो होता है एलिमेंट का, वो आप किस तरह से लिख रहे हैं इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सिर्फ वो सारे एलिमेंट होना चाहिए और जो कि पहले वाले सेट में था आपका। इसमें एक बात तो यह आपको जानकारी रखनी होगी। दूसरी बात आपको इसमें जानकारी रखनी होगी, repeated element are not taken in counting. अगर आपका कोई एलिमेंट रिपीटेड है तो इसको भी लिख देते हैं repeated element, elements are not taken in counting. Counting में जो है आप रिपीटेड एलिमेंट को नहीं लेंगे। जैसे कि मान लीजिए ए बी सी और यह ए, इस तरह से आपका एक सेट दिया गया है। इसमें हम देख रहे हैं कि ए जो है रिपीट हुआ है, तो मुख्यतः जो है इसमें एलिमेंट जो होंगे, एलिमेंट कितने होंगे, थ्री ही एलिमेंट होंगे इसमें, है ना। तो बच्चों रिपीट अगर इस तरह से भी हो जाए आपका A B B C C, है ना, तो यहाँ पर दिख तो रहा है हमारा पांच एलिमेंट, लेकिन इसमें सी और बी दोनों रिपीट हुआ है, तो सी और बी को जो रिपीटेड हुआ है उसको हम लोग काउंटिंग में नहीं लेते हैं। तो यहाँ पर ए बी और सी ही सिर्फ रहेगा और इसमें हो जाएंगे आपका थ्री एलिमेंट्स हो जाएंगे।
इसके बाद हम लोग जानते हैं कि नल सेट क्या होता है, वाइड सेट क्या होता है, इम्प्टी सेट क्या होता है। ये तीनों एक ही का नाम है। इम्प्टी सेट कहिए इसको, या इसको नल सेट कहिए, या इसको वॉइड सेट कहिए, वॉइड सेट कहिए। यह तीनों नाम जो है आपका एक ही, एक ही सेट का होता है, तो याद रखेंगे। तो इसको कह सकते हैं कि a set containing no element at all is called empty set, empty set. और क्या होता है कि इसको हम लोग डिनोट करते हैं, it is denoted by phi, phi से डिनोट करते हैं। या देखिए इम्प्टी सेट है, एक सेट हम बनाएँ जिसमें कि बीच में एक भी एलिमेंट नहीं दिख रहा हो, तो यह भी नोटेशन आपका इम्प्टी सेट का हो जाता है। तो इस तरह से हम इम्प्टी सेट को डिफाइन कर सकते हैं। और इसी के साथ हम यह भी जान सकते हैं कि नॉन इम्प्टी सेट किसको कहते हैं, नॉन इम्प्टी सेट किसको कहते हैं। तो नॉन इम्प्टी सेट के बारे में हम कह सकते हैं कि a set containing, containing at least one element, one element, तो यहाँ पर देखिए is called non empty set, non empty set. तो यहाँ पर बच्चों एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि यह जो कंटेन करता है एलिमेंट को, कितना element, at least one element. तो एटलीस्ट वन एलिमेंट कहने का मतलब हुआ कम से कम एक एलिमेंट यह कंटेन करता हो तो उसे हम नॉन एम्प्टी कहेंगे। तो इस कंडीशन में वह दो भी एलिमेंट कंटेन कर सकता है, तीन भी एलिमेंट कर सकता है, लेकिन एक से कम नहीं होना चाहिए। एक से ज़्यादा अलाउ है लेकिन एक से कम अलाउ नहीं है। एटलीस्ट कहने का मतलब यही होता है कि एक से ज़्यादा अलाउ है। तो ये हमारा इम्प्टी सेट हो गया और ये हमारा नॉन इम्प्टी सेट हो गया। इम्प्टी सेट और नॉन इम्प्टी सेट से रिलेटेड आप अपने एक्सरसाइज वन बी में क्वेश्चन नंबर वन जो है बनाएंगे। एक्सरसाइज वन बी का क्वेश्चन नंबर वन जो है सारा प्रॉब्लम आपका इम्प्टी सेट और नॉन इम्प्टी सेट पर टिका हुआ है। अब बच्चों इम्प्टी सेट का आपको एक एग्जाम्पल हम देते हैं कि एक ऐसा नेचुरल नंबर आप सेलेक्ट कीजिए जो कि वन से छोटा हो। एक ऐसा नेचुरल नंबर सेलेक्ट कीजिए, इसको मैं लिखता हूं, है ना, तो एम्प्टी सेट के लिए एक एग्जांपल हम दे सकते हैं क्या कि x such that x belongs to n and x जो है लेस देन वन। क्या ऐसा कोई नंबर बता सकते हैं नेचुरल नंबर जो कि वन से छोटा हो? चूंकि नेचुरल नंबर जो है आपका वन से शुरू ही होता है, one two three four five six seven eight nine ten तक हम इन्फिनिटी तक चले जाते हैं, और कह रहा है कि वन से छोटा, तो वन से छोटा जीरो ही होता है, जीरो तो नेचुरल नंबर होगा नहीं। वन से छोटा जीरो पॉइंट नाइन फाइव भी होता है, जीरो पॉइंट नाइन फाइव वह तो नेचुरल नंबर आपका है नहीं। इसलिए यह जो सेट देख रहे हैं कि इस सेट में एक भी एलिमेंट नहीं आता है। जब एक भी एलिमेंट नहीं आया तो इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, एम्प्टी सेट कह सकते हैं। एक दूसरा एग्जाम्पल और भी हम ले, ले सकते हैं, x such that x is a prime और less more than two, prime even prime लिखते हैं, इवन प्राइम और मोर देन टू। अब देखा जाए कि प्राइम नंबर तो हम समझ रहे हैं कि एक नंबर ऐसा जो कि वन से कटे या इटसेल्फ से, खुद से कटे, लेकिन दो से बड़ा प्राइम नंबर, दो के बाद जितने भी प्राइम नंबर आते हैं आपका, वो इवन होते ही नहीं है। आप चाहें तो देख सकते हैं, इवन होते ही नहीं। अगर इवन हुआ तो वो टू से डिविजिबल हो जाएगा। तो स्वाभाविक है कि ऐसा नंबर हमको नहीं प्राप्त होता है, तो इस सेट के लिए किसी एलिमेंट का जगह नहीं होता है। इस सेट में किसी एलिमेंट को जगह प्राप्त नहीं होता है, तो इसीलिए हम इसको क्या कह देंगे, एम्प्टी सेट कह देंगे। तो उम्मीद है कि आपको एम्प्टी सेट और नल, जिसको हम लोग नल सेट भी कहते हैं, वाइस वाइट सेट भी कहते हैं, ये आपको निश्चित रूप से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग सीखें कि सिंगलटन सेट क्या होता है। सिंगलटन सेट हम लोग किसको कहते हैं, सिंगलटन सेट, तो इसको हम लिख सकते हैं a set containing containing exactly exactly one element, है ना। एक ऐसा सेट जो कि कंटेन करता है एग्जैक्टली वन एलिमेंट को, उसको हम लोग कहते हैं singleton set, called सिंगलटन सेट कहते हैं। जैसे मान लिया जाए कि यह थ्री है आपका, यह जो सेट है इसमें एक ही एलिमेंट है, यह जो सेट है आपका, यह जो सेट है इसमें एक एलिमेंट फाइव है, यह जो सेट है आपका इसमें एक एलिमेंट जीरो है। तो एक एलिमेंट वाले सेट को हम लोग क्या कहते हैं? सिंगलटन सेट कहते हैं। इसके बाद हम लोग यह जाने कि इक्वल सेट और इक्विवेलेंट सेट क्या-क्या होते हैं। तो इक्वल सेट और इक्विवेलेंट सेट को अब हम लोग समझेंगे। इक्वल सेट और उसके बाद and equivalent set, equivalent set, ये दोनों को समझेंगे। तो इक्वल सेट कहने का मतलब समझ में ही आ रहा है कि दो सेट इक्वल हो। जैसे मान लीजिए कि ए कोई सेट है जिसमें ए वन टू थ्री एलिमेंट है और बी कोई सेट है इसमें आपका टू वन थ्री एलिमेंट है, तो ये ए और बी आपका इक्वल सेट कहला जाएगा, क्योंकि इसका हर एक एलिमेंट जो है बी में है, यानी कि ए और बी का एलिमेंट सेम है। तो इस कंडीशन में हम लोग इक्वल सेट कहेंगे। और इक्विवेलेंट सेट हम लोग किसको कह सकते हैं? जैसे मान लीजिए सी हम लेते हैं ए बी सी, सी कोई तीसरा सेट लेते हैं ए बी सी, जिसमें क्या कहते हैं तीन एलिमेंट हैं और बी में भी तीन एलिमेंट हैं। बी और सी जो है आपका इक्विवेलेंट एलिमेंट है। तो इक्विवेलेंट एलिमेंट में हम, इक्विवेलेंट सेट में हम यह देख रहे हैं क्या कि तीन एलिमेंट होने से ही वह इक्विवेलेंट हो जाता है। इसका मतलब हुआ कि दो सेट इक्विवेलेंट तभी होगा जब उसमें नंबर ऑफ मेंबर्स इक्वल होंगे। दो सेट इक्वल तभी होगा जब मेंबर्स आर इक्वल, उसके मेंबर्स जो हैं इक्वल होंगे। तो चलिए इसको हम लोग वर्ड में लिखते हैं। तो इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, two non empty set A and B, equal set का डेफिनेशन हम लोग लिखेंगे। Two non empty, non empty तो बच्चों आप लोग समझ ही रहे होंगे कि ऐसा सेट जिसमें कम से कम एक एलिमेंट हो आपका। तो two non empty sets A and B are equal, है ना, if they have, they have exactly The same element, same elements, यानी कि उसमें जो है दोनों सेट में सेम एलिमेंट्स हो, है ना, are called, called equal set, equal set. तो इक्वल सेट को हम लोग ए इक्वल टू बी इस तरह से डिनोट कर सकते हैं। अगर हम इस एग्जाम्पल को लें, कौन सा एग्जाम्पल को लें, एग्जाम्पल ए इक्वल टू आपका वन टू थ्री है और एग्जाम्पल इसमें जो है आपका टू वन थ्री है और यह सी में जो है आपका ए बी सी है, इस तरह से हो तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि here A equal to B लिख सकते हैं, इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। अब हम लोग ये समझें कि इक्विवेलेंट सेट किसको कहते हैं, है ना। तो इक्विवेलेंट सेट के लिए हम क्या डेफिनेशन दे सकते हैं कि two sets A and B are equivalent, equivalent if number of element in A equal to number of element in B. A और बी में जो है नंबर ऑफ एलिमेंट आपका सेम हो। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, इस एग्जाम्पल को अगर हम लेते हैं कि ए में जो है नंबर ऑफ एलिमेंट आपका थ्री है, बी में भी जो है नंबर ऑफ एलिमेंट आपका थ्री है और सी में भी जो है नंबर ऑफ एलिमेंट आपका थ्री है, है ना। तो इस कंडीशन में हम क्या कह सकते हैं कि A equivalent to B, number of A, A and A and B are equivalent, A and B. उसके बाद देखिए बी एंड सी, है ना, बी में भी तीन एलिमेंट है, सी में भी तीन एलिमेंट है। उसके बाद देखिए ए और C, A and C are equivalent sets, equivalent set हो जाता है ये। अब यहाँ पर एक चीज ऑब्जर्व कीजिए कि यदि आपका सेट इक्वल है, सेट कैसा है आपका इक्वल है, तो उसको हम इक्विवेलेंट बोल सकते हैं, है ना। जैसे देखिए ए और बी को हमने इक्विवेलेंट भी कहा और यहाँ पर ए बी को बराबर भी कहा। अगर कोई भी सेट, दो सेट आपका इक्वल है तो उसको हम इक्विवेलेंट भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि ए सी आपका कैसा था सेट, इक्विवेलेंट सेट था, क्या इसको आप इक्वल सेट कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ए में जो है वन टू थ्री है और सी में जो है ए बी सी है। According to equality of definitions कि exactly they have exactly the same elements, दोनों में सेम एलिमेंट होना चाहिए। तो इस तरह से बच्चों उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हम एक लाइन को नोट कर लेंगे। किसको नोट करेंगे कि, अ, equal set, equal set, equal set are always equivalent, equivalent, but equivalent set, but equivalent sets are not necessary be equal, है ना, वो जो है इक्वल आपका नहीं हो सकते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा। इक्विवेलेंट सेट के आधार पर हम जो है one B, exercise one B का क्वेश्चन नंबर थ्री बनाएँगे और वन बी का क्वेश्चन नंबर फोर भी बनाएँगे। वन बी का क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आपका, अ, इक्वल सेट पर डिपेंड है और वन बी का क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका इक्विवेलेंट, अ, पर डिपेंडेंट है। तो इस तरह से हम लोग वन बी के तीसरे नंबर और चौथे नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों इसको आगे बढ़ाते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि आगे अब आपको क्या पढ़ना है। तो आगे हम लोग को पढ़ना है फिनाइट और इनफिनाइट सेट, है ना। फिनाइट और इनफिनाइट सेट को हम लोग आगे देखेंगे कि फिनाइट सेट क्या होता है और इनफिनाइट सेट। फिनाइट सेट जैसा कि नाम से ही लग रहा है कि नंबर ऑफ एलिमेंट हो फिनाइट हो, यानी कि नंबर ऑफ एलिमेंट जो है होते हैं उसमें जितने भी होते हैं उसको आप काउंटिंग कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि इतने एलिमेंट आपका इसमें हैं। तो ऐसे सेट को हम लोग फिनाइट कहते हैं। तो इसलिए फिनाइट और इनफिनाइट सेट का डेफिनेशन, फिनाइट सेट और इनफिनाइट सेट को हम लोग किस तरह से डिफाइन करेंगे, इसको लिख सकते हैं कि a set in which the process of, process of counting of elements comes to an end is called is called finite set. तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? फिनाइट सेट कहते हैं। Comes to end is called finite set. A set which is not finite, अब एक सेट जो कि फिनाइट नहीं हो, यानी कि उसके एलिमेंट्स को हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, तो वैसे सेट को हम लोग कहते हैं is called infinite set, infinite set कहते हैं। तो उम्मीद है बच्चों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इससे रिलेटेड जो है हम लोग मिला जुला एग्जाम्पल लेते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे है फिनाइट और कैसे नहीं है फिनाइट। जैसे ए सेट हमने लिया, इसमें वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से लिख दिया, तो इसमें जो है कितने एलिमेंट हैं? पांच एलिमेंट हैं। तो नंबर एलिमेंट को हम लोग इस तरह से लिखते हैं, इसको हम पढ़ते क्या है कि number of elements in A, जो कि पांच एलिमेंट है, तो इसको हम लोग फाइव लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए बच्चों बी हम लिए कि collection of, collection of all human on the earth, है ना, जितने भी ह्यूमन हैं उसका अर्थ पे कलेक्शन हम लोग लेते हैं, अर्थ के ऊपर जितने भी आदमी हैं, तो यह जो कलेक्शन होता है यह आपका फिनाइट होता है। अब आपके मन में ये आता होगा कितना आदमी है दुनिया में, अरे कितना भी आदमी है निश्चित तो है कि वह तो कुछ संख्या में है ना, तो इसलिए उसको हम काउंटिंग तो कर सकते हैं। अगर पूरे देश की सरकार चाह ले कि हमको काउंटिंग करना है, काउंटिंग तो किया जा सकता है ना। तो इसलिए ऐसे इस तरह के सेट को हम लोग क्या कहते हैं, फिनाइट सेट कहते हैं। और दूसरा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं set of all element, set, set of all animal, sorry animals on the earth. तो अर्थ पे जितने भी एलिमेंट हैं, एनिमल्स हैं, वह कैसा सेट हो गया आपका, फिनाइट सेट हो गया। अब देखिए कि अगर हम नेचुरल नंबर का सेट ले लेते हैं, जैसे डी में हम लोग ले लिए set of natural number, natural number, है ना। तो नेचुरल नंबर जो है वन टू थ्री फोर, अब यह बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। आप जितनी बड़ी संख्या सोच सकते हैं उससे भी बड़ी संख्या और भी हैं बहुत सारे, उसके बाद भी बहुत बड़ी संख्या सोच सकते हैं तो उससे भी बड़ी संख्या और ही भी है बहुत। तो इस तरह से हम इसको क्या कह सकते हैं, इनफिनाइट कह सकते हैं। और बच्चों आप लोग ध्यान रखेंगे कि आपका नेचुरल नंबर हो गया, होल नंबर हो गया, होल नंबर का सेट हो गया, इंटीजर्स का सेट हो गया, रियल नंबर का सेट हो गया, ये सारे सेट्स जो होते हैं वो आपका इन्फिनाइट होते हैं। और इस इन्फिनाइट सेट को रोस्टर फॉर्म में लिखना मुश्किल है। सभी इन्फिनाइट सेट को हम लोग रोस्टर फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि रोस्टर फॉर्म अगर जो रोस्टर फॉर्म में लिखाता, यानी कि रोस्टर फॉर्म में लिखाने का मतलब हो गया कि सारा एलिमेंट का कलेक्शन और सभी एलिमेंट तक हम पहुंच ही नहीं सकते हैं इन्फिनाइट में, तो बताइए उसको रोस्टर फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, यानी कि रोस्टर और टेबुलर फॉर्म में इसको नहीं लिख सकते हैं। तो इसके आधार पर जो है आप लोग यह वन बी का क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि वन बी एक्सरसाइज जो है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव आप देखिए ध्यान से, वह पूरा आपका इन्फिनाइट और फिनाइट सेट पर ही टिका हुआ है। तो बच्चों वन बी के लिए जितनी भी ज़रूरत की चीज़ थी, बेसिक जितनी भी चीज़ थी, हमने इस, अ, पर आप लोगों को अभी बताया, सारा बेसिक जन-, जानकारी आप लोगों को दिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक्सरसाइज टू वन बी पर चलते हैं हम लोग। आप लोग किताब निकाल लें और अगर बेहतर तरीके से जानकारी लेना है, ठीक तरह से आपको पढ़ना है, आप कहीं बाहर जाके दौड़ धूप करके पढ़िएगा, साइकिल चला के जाइएगा, परेशान होइएगा, एक घंटा डेढ़ घंटा पढ़ के आइएगा, आप घर बैठे ही आपको वो पढ़ाई मिल जाएगी इस चैनल के माध्यम से। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, एक्सरसाइज वन बी में जाते हैं। वन बी में सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आप लोग पढ़िए, देखिए मैं इसको, इस वन बी को फटाफट सॉल्व करते जाऊंगा बच्चों। आप लोग जो हैं अपने सामने बुक को ज़रूर रखेंगे, बुक से क्वेश्चन पढ़ते जाइए और सॉल्व करते जाइए। कहता है पहला नंबर में कि which of the following are the example of null set. Null set का एग्जाम्पल आपको देना है। तो सबसे पहला नंबर यह कहता है कि set of odd natural number, natural number divisible by divisible by two. अब ऑड नेचुरल नंबर हो गया हमारा थ्री फाइव वन, उसके बाद सेवन, ये सब हो गया आपका ऑड नेचुरल नंबर। क्या ये कोई भी नेचुरल नंबर जो है टू से डिविजिबल है? तो यह नहीं है डिविजिबल। जब नहीं है डिविजिबल तो इस सेट में किसको लेंगे? किसी को नहीं लेंगे। तो इस तरह से यह कैसा हो गया आपका? इम्प्टी सेट हो गया। अब दूसरा नंबर देखते हैं। दूसरा नंबर में कहता है कि set of even prime number, even prime number. तो इवन प्राइम नंबर एक ही है, वो बेचारा है आपका टू है, है ना। टू एक ऐसा नंबर है जो कि इवन भी है और प्राइम भी है। तो निश्चित रूप से यह जो सेट होगा आपका इम्प्टी सेट नहीं होगा। और इम्प्टी सेट का यह फाई जो होता है नोटेशन होता है। अगर फाई लिखा रहे तो वहां क्या समझेंगे हम लोग, यह इम्प्टी सेट है। उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। इसके बाद तीसरा नंबर में यह कहता है कि a equal to x such that x belongs to n और one less than x less than equal to two. अब इसमें हम सोचते हैं कि कौन कौन सा एलिमेंट आएगा। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर यह नेचुरल नंबर है और नेचुरल नंबर की सीमा है दो तक, दो को लेकर और एक से बड़ा, एक से बड़ा और दो को लेकर, तो निश्चित रूप से दो ही एक प्राप्त हो रहा है, एक से बड़ा और दो को भी लेकर, तो यहाँ पर हमको टू प्राप्त हो रहा है। इस तरह से यह not empty set हो गया, यानी कि इसमें एक एलिमेंट आ गया तो यह आपका सिंगलटन सेट हो गया, यह इम्प्टी सेट नहीं रह जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर में हम देखें कि b आपका दिया गया है x such that x belongs to n और two x plus three equal to four. अब इसके बारे में सोचिए कि यहाँ तो बोल दिए आपकी नेचुरल नंबर चाहिए, और जब हम इसको सॉल्व किए तो वन बाई यह टू आ गया। यहाँ तो हमको चाहिए नेचुरल नंबर है, जब इसको सॉल्व किए तो वन बाई टू, एक ही लौता एक नंबर मिला हमको एक्स के लिए। तो क्या यह इस सेट में आएगा वन बाई टू? तो कहेंगे नहीं सर, नहीं आएगा, नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यह नेचुरल नंबर नहीं है सर। ओ, नेचुरल नंबर नहीं है, तो चलिए इसको हम लोग मिटा देते हैं और इसको हम लोग फाइव रहने देते हैं। इसके बाद आगे देखते हैं हम लोग कि यहाँ पर आपका फाइव नंबर में कह रहा है कि c equal to x such that x is a prime, क्या है आपका प्राइम है, और यह नब्बे से लेकर छियानवे के बीच का है।
नब्बे से लेकर छियानवे का बीच का है। तो नब्बे से ऊपर इक्यानवे, बिरानवे, तिरानवे, चौरानवे है ना, और यह पंचानवे। तो सबसे पहले यह जो है टू से डिविजिबल है, यह टू से डिविजिबल है, यह टू से डिविजिबल है, प्राइम नंबर नहीं है। यह फाइव से डिविजिबल है, यह भी प्राइम नंबर नहीं है। यह थ्री से डिविजिबल है, यह भी प्राइम नंबर नहीं है। और यह नाइन्टी वन जो है आपका तेरह से डिविजिबल है, यह भी प्राइम नंबर नहीं है। और हम लोग को बुड़बक बना रहा था कि नब्बे से लेकर छियानवे के बीच प्राइम नंबर ढूंढिए, मिला तो एक भी नहीं। जब नहीं मिला तो इस सेट में बोलिए किसको हम डालेंगे, किसको डालेंगे इस सेट में? किसी को नहीं डालेंगे, खाली डब्बा भेज देंगे। खाली डब्बा भेज देंगे तो इसका मतलब क्या हो गया, यह फाइव हो गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि आपको यह नॉन एम्प्टी सेट मिलता है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और यह क्वेश्चन नंबर सिक्स पर जाने से पहले मैं इसको मिटा दूं। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। नन्हे मुन्ने भाई हैं देश के सिपाही हैं, बोलो मेरे साथ जय हिंद जय हिंद जय हिंद। हाँ, तो सिक्स नंबर हम लोग देखते हैं, ये कह रहा है कि d equal to x such that x belongs to N, है ना, और x square plus one equal to zero, तो x square equal to minus one. अब बताइए कि x किस पर स्क्वायर करें, कोई ऐसा नंबर जिस पर स्क्वायर करें कि वह माइनस वन आ जाए, और वो भी क्या हो, नेचुरल नंबर हो, ऐसा नंबर तो संभव है नहीं। तो इसीलिए यह जो हो गया आपका कैसा सेट हो गया, एम्प्टी सेट हो गया। उसके बाद बच्चों आप लोग सिक्स सेवन नंबर आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा गया है x such that x such that x belongs to W, ये डब्लू बब्लू आ गया। उसके बाद यहाँ पर x plus three equal to आपका दिया गया है less than equal to three दिया गया है। तो डब्लू तो समझ ही रहे हैं आप लोग क्या कह, किसको कहते हैं हम लोग, डब्लू आपका होल नंबर का नोटेशन है। चलिए अब यहाँ पर देख सकते हैं x less than equal to zero लिख सकते हैं हम लोग, क्योंकि थ्री थ्री आपका दोनों साइड से बर्बाद हो गया, कैंसिल हो गया। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं क्या कि होल नंबर में जीरो एग्जिस्ट करता है, होल नंबर में जीरो एग्जिस्ट करता है, इसीलिए इसमें जो है एक एलिमेंट को अलाउ मिला, आने का परमिशन मिला। तो यह जो है आपका क्या हो गया, not empty set, empty set नहीं हुआ ये। इसके बाद हम लोग देखते हैं एट नंबर में कह रहा है कि f equal to x such that x belongs to Q और one less than x less than two, संभवतः यही है आपका क्वेश्चन। अब बच्चों इसमें देखिए क्यू, क्यू आपका रेशनल नंबर है, क्यू कैसा नंबर है, रेशनल नंबर है। वन और दो के बीच बहुत सारे रेशनल नंबर एग्जिस्ट करते हैं, कितने सारे, बहुत सारे, 1.1, 1.2, 1.3 और उसके बीच में भी बहुत सारे नंबर। तो यह तो आपका क्या हो गया कि 1.1, 1.2 बहुत सारे नंबर आ जाएंगे, तो इसीलिए यह इम्प्टी नहीं हुआ, इम्प्टी सेट इसको नहीं कहेंगे। उसके बाद देखिए आपका दिया गया है 11 10 9 नंबर में g इक्वल टू यह जीरो दे दिया। ये <clears throat> प्रॉब्लम देने वाले ये समझ रहे होंगे कि जीरो बता इसमें डाल देंगे तो बच्चा समझेगा कि जीरो यानी कुछ नहीं, कुछ नहीं, जीरो भी है कुछ है कि नहीं, ये इसका एलिमेंट है जीरो। तो यहाँ पे बच्चों कंफ्यूज नहीं होंगे। तो यह जो है नॉट जो है not empty set, empty set नहीं होगा। तो इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। ये क्वेश्चन नंबर वन अभी तक आपका सॉल्व हुआ। क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं और देखने से पहले हम लोग इसको साफ करते हैं। तो चलिए इसको साफ कर लिया जाए। हाँ, क्वेश्चन नंबर टू में देखिए ये कह रहा है आपको कि which of the following are example of singleton set. Singleton set, singleton set हम लोग किसको कहते हैं कि एक set having exactly one element, सिर्फ एक एलिमेंट हो उसमें तो उसको हम लोग सिंगलटन सेट कहते हैं। तो यहां पर हमारा पहला दिया गया क्या कि यह x such that x belonging to z और x square equal to four, ये सेट आपका दिया गया। अब इसमें देखिए कि x का वैल्यू प्लस माइनस टू आता है, सॉल्व तो करना जानते ही हैं। अब इसको जब हम लिखते हैं तो एगो माइनस का एलिमेंट एगो प्लस टू का एलिमेंट, तो यह कहेंगे not a singleton, singleton, ये सिंगलटन सेट नहीं है। क्यों भाई? क्योंकि इसमें दो गो एलिमेंट है, सिंगलटन सेट में एक एलिमेंट चाहिए। उसके बाद हम लोग दूसरा नंबर देखते हैं, इसमें कहा गया x such that x belonging to z और यह x plus five equal to zero, तो यहाँ पर x का वैल्यू माइनस फाइव आता है, इसलिए माइनस फाइव इकलौता एलिमेंट है, यानी कि इकलौता है, तो इसीलिए हम लोग इसको सिंगलटन सेट कहेंगे। ओके, इसके बाद हम लोग देखते हैं थ्री नंबर को। थ्री नंबर में आपका है x such that x belongs to z। Book को भी देखिए बच्चों, खाली बोर्ड पे मत देखते रहिए, बुक पर को भी ध्यान में रखना है।
और इसमें कहा गया मॉड ऑफ एक्स जो है इक्वल टू वन है, तो यह जो है आपका कैसा सेट हो जाएगा। तो मॉड ऑफ एक्स का मतलब समझते होंगे कि मॉड के अंदर प्लस वाला भी आ जाए और माइनस वाला भी नंबर आ जाए, वो बाहर निकल के प्लस में हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर अगर माइनस वन लेते हैं, इसका मॉड लेते हैं तो यह भी वन होता है, और वन का मॉड लेते हैं तो यह भी वन होता है। इस तरह से इसमें माइनस वन भी एलिमेंट और वन भी एक्स के जगह पे रख सकते हैं। तो अब इसमें दो एलिमेंट आ गया, तो ये क्या कहेंगे, not a singleton, singleton set, यह सिंगलटन सेट नहीं है। इसके बाद हम लोग चौथे नंबर को देखें, इसमें कहा जाता है x such that x belonging to N और x square equal to sixteen, तो x का वैल्यू प्लस माइनस फोर, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो अब यहाँ पर जो है बच्चों, ये जो है बाउंड, ये जो बाउंड है ये कह रहा है कि हम नेचुरल नंबर है। क्या है, अगर हम माइनस फोर को भी और फोर को भी ले लें, लेकिन यह कह रहा है कि हम नेचुरल नंबर है, तो ये बेचारा माइनस फोर मुफ्त में मारा जाएगा, क्योंकि यह जो है इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। बच गया सिर्फ एक एलिमेंट फोर, तो बन गया ये सिंगलटन, सिंगलटन सेट बन गया, यानी कि यह भी सिंघम बन गया। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव को हम लोग देखें, इसमें क्या कह रहा है, x such that x is an even prime number, even prime number, even prime number बोल रहा है ये। तो इवन प्राइम नंबर बहुत दिनों से सुनते आ रहे हैं, टू के अलावा इवन प्राइम नंबर और दूसरा कोई है ही नहीं। तो क्या हो जाएगा, यह सिर्फ टू का राज चलेगा यहाँ पर इस सेट में। जब सिर्फ टू का राज चलेगा तो यह जो है आपका क्या हो गया, सिंघम बन गया, सिंगलटन हो गया ये, है ना। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को उम्मीद करता हूँ मैं समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझने में थोड़ी मोड़ी दिक्कत भी होती है तो आप इस वीडियो को दोहरा के देखिए, तो उम्मीद है कि आपको यह पूरा समझ में आ जाएगा। आइए हम लोग इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं और दूसरे वीडियो में रेस्ट सॉल्यूशन को हम लोग देखेंगे। बस आज इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।